So Bhagavad Gita हमारे सनातन धर्म की एक एक ग्रंथ है और I think सभी जानते हैं कि अगर एक किताब है जो हमें पढ़नी चाहिए या जो हमारे धर्म की ग्रंथ है वो गीता है। वेद भी है, उपनिषद है, puran है, पंचरात्र है और अन्य ग्रंथ है, धर्मशास्त्र है, स्मृति शास्त्र है, मगर उन सब में से bhagavad gita सबसे महत्वपूर्ण मानी गई है। क्यों? क्योंकि bhagavad gita में प्रयोजन प्रयोजन की बात करता है। bhagavad gita में जीवन का लक्ष्य क्लियरली बताया गया है। बाकी सारे ग्रंथों में आपको जीवन का लक्ष्य ढूंढना पड़ेगा, मगर गीता में भगवान ने क्लियरली बता दिया ये जीवन है और ये जीवन का लक्ष्य है और उसको प्राप्त कैसे करना है। सो vedas में तो बहुत सारे विषय हैं, आयुर्वेद है, गंधर्व वेद है, स्थापत्य वेद है, बहुत सारी विद्याएं हैं। vedas में और बहुत सारी चर्चाएं की गई हैं, स्वर की चर्चा है, मोक्ष की चर्चा है, धर्म की चर्चा है। उन सारी चर्चाओं में से भक्ति को निकालना मुश्किल है और ये समझना कि जीवन का लक्ष्य भगवान को prem करना है, ये भी मुश्किल है। तो भगवान ने इसलिए पांच हजार साल पूर्व गीता में सब कुछ स्पष्ट कर दिया। सो गीता में मगर कुछ चीजें बहुत बहुत यूनिक है जो और किसी शास्त्र में बताई नहीं गई है। जो बाकी शास्त्रों में है वो सब गीता में है, जो गीता में है वो शायद बाकी शास्त्रों में ना मिले। इसलिए शंकराचार्य जी ने खुद कहा है, एकम शास्त्रम देवकी पुत्र गीतम, एक शास्त्रों भगवान देवकी पुत्र की गीता। तो जिसने गीता नहीं पढ़ी वो चाहे कितना ही बड़ा वैदिक पंडित हो, शिव जी कह रहे हैं उस पर तो बच्चे भी हंसते हैं। और जिसने गीता पढ़ ली, चाहे उसने और कुछ नहीं पढ़ा, समझ लीजिए सब कुछ पढ़ लिया। krsna खुद कह रहे हैं वेदेश्च सर्वैर अहम एव वेद्यो, सारे vedas का सार मैं ही हूं। सारे वेद पढ़ के मुझ तक पहुंचना है। भगवान गीता में कह रहे हैं सारे वेद पढ़ के मुझ तक पहुंचना है। सो, तो इसलिए गीता गीता में अगर आप पढ़ेंगे ध्यान से, है तो अठारह अध्याय और सात सौ श्लोक, मगर हर श्लोक में, हर अध्याय के अंत में भगवान एक ही बात कह रहे हैं, मेरी शरण लो। जैसे उदाहरण के लिए पांचवें अध्याय का आखिरी श्लोक क्या है? भोक्तारम यज्ञ तपसाम सर्वलोक महेश्वरम सुहृदम सर्वभूतानाम ज्ञात्वा माम शांतिम ऋच्छति। भगवान कह रहे हैं जो मेरी शरण लेगा उसी को शांति और सुख मिलेगा। ग्यारहवें अध्याय का आखिरी श्लोक है, वेदेषु यज्ञेषु तपसु च एव दानेषु यत् पुण्य फलम प्रतिष्ठम अत्येति तत्सर्वम अत्येति तत्सर्वम इदं विदित्वा स्थानम उपैति चाद्यम। भगवान कह रहे हैं कि जो भी वेद पढ़ने से जो भी मिलता है, यज्ञ करने से पुण्य मिलता है, दान करने से पुण्य मिलता है, उससे कई ज्यादा पुण्य मेरी भक्ति करने से, मेरी शरण लेने से मिलेगा। ऐसे ही बारहवें अध्याय के अंत में भगवान, या बारहवें अध्याय के अंत में भगवान कह रहे हैं, ये तु धर्म अमृतमिदम यथोक्तम परिउपासते। भगवान कह रहे हैं जो गीता का जो मैंने धर्म बताया है, भक्ति धर्म, उसका अमृत का जो पान करता है वो मेरे पास वापस आ जाता है इस जन्म मृत्यु के बाद। सो, आप हर अध्याय का आखिरी श्लोक पढ़ो, ये भी कर सकते हो एक्सरसाइज। आप आप गीता उठाओ, उसका आखिरी श्लोक पढ़ो हर अध्याय का, उसको लिख लो कॉपी में, और आप उसमें एक थीम देखोगे। थीम मतलब कनेक्शन देखोगे। भगवान हर अध्याय में बहुत चीजें बोल रहे हैं, अंत कर रहे हैं मेरी शरण में। आप कोई भी कोई भी अध्याय उठा लो, एंड में यही है। और आखिरी अठारहवें अध्याय का आखिरी श्लोक, अठारहवें अध्याय का छियासठवां श्लोक तो डायरेक्ट ही है, सर्व धर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज। और गीता का अंतिम श्लोक क्या है? यत्र योगेश्वरो कृष्ण यत्र पार्थो धनुर्धरा तत्र श्री विजय और भूतिर ध्रुवा नीतिर मतिर मम। कृष्ण कह रहे हैं जहां मैं, संजय कह रहे हैं जहां कृष्ण है, जहां अर्जुन है, वहां हमेशा आ, तत्र श्री विजय, वहां श्री है, विजय है, भूति है, नीति है, सब कुछ है। सो गीता का संदेश बिल्कुल क्लियर है। जिसने गीता पढ़ी है उसको पता है कि गीता में भगवान हमें इनवाइट कर रहे हैं। हमें इनवाइट कैसे कहते हैं हिंदी में? आमंत्रण कह लो। हमें आमंत्रण दे रहे हैं कि मेरे पास आ जाओ, मैं ओपन हूं। भगवान को बोलने की जरूरत नहीं है कि मेरे पास आ जाओ। जैसे माँ बाप को बच्चे को बोलने की जरूरत नहीं होती कि मेरे पास आ जाओ, बच्चा खुद माँ बाप के पास जाता है ना।
मगर यहां पर भगवान बोल रहे हैं हमसे मेरे पास आ जाओ, क्योंकि हमारा मन नहीं करता भगवान के पास जाने का। भगवान कह रहे हैं मेरी शरण लो, मैंने भी बताया हर अध्याय के अंत में। क्यों कह रहे हैं? क्योंकि हमारा मन नहीं करता। भाई अगर कोई, अगर आप किसी बच्चे को बोलो देख तुझे झूठ नहीं बोलना चाहिए, तो इसका मतलब है वो झूठ बोलता है। तो सत्यवादी है, उसको थोड़ी ना बोलने की जरूरत होती है झूठ बोल मत बोल। उसी प्रकार अगर भगवान गीता में बार बार कह रहे हैं मेरी शरण लो, इसका मतलब है हमारा मन नहीं करता शरण लेने का, इसलिए भगवान को खुद आके बोलना पड़ रहा है। भगवान की कृपा है कि भगवान खुद आके हमें बोल रहे हैं कि मेरी शरण में आ जाओ, क्योंकि अगर कोई और बोलेगा तो पता नहीं विश्वास आएगा हमें या नहीं, पता नहीं। भगवान ने कहा ठीक है मैं खुद ही जाऊंगा, खुद ही बोलूंगा और खुद ही लोगों को अपने पास बुलाऊंगा। इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है? मतलब समझ लीजिए कि मतलब ये तो वही बात हो गई कि इंडिया का प्राइम मिनिस्टर मोदी डाल्टनगंज में आ जाओ, और मोदी जी कह रहे हैं आ जाओ भाई सब सब दिल्ली में पार्लियामेंट आ जाओ <laughs> मुझसे मिलने, तो मजाक नहीं हो जाएगा? मोदी की बेइज्जती होगी, या इतना बड़ा प्राइम मिनिस्टर डाल्टनगंज में आके कह रहे हैं मेरे पास आ जाओ। तो भगवान का बोलना हमें, हम मेरी शरण ले लो, ये एक तरह से भगवान की बेइज्जती है अगर हम दूसरे एंगल में देखें तो। बट भगवान अपने अपने प्रेस्टिज को साइड में रख के जीवों के कल्याण के लिए स्वयं यहां पर आकर हमसे बोल रहे हैं कि मेरी शरण ले लो। ये गीता है। इसलिए इसलिए गीता को हम सिर्फ सिर्फ पढ़ते नहीं है और गीता की सिर्फ हम पूजा नहीं करते, गीता को हम लाइक करते हैं। बल्कि शास्त्रों में लिखा है कि गीता के से आप शादी कर लो। शास्त्रों में लिखा है हर साधु, जो भी साधु है उसकी जो मेन वाइफ है वो गीता है। जैसे वाइफ साथ में रहती है ना, अर्धांगिनी होती है ना वाइफ, उसी प्रकार गीता से विवाह कर लेना चाहिए। गीता को हमेशा अपने पास रखना चाहिए और गीता को हमेशा अध्ययन करना चाहिए। सो अगर आप बोलो हम पढ़ चुके हैं, कोई नहीं दोबारा पढ़ लो, उसमें क्या है, आप पढ़ चुके दोबारा पढ़ो। अगर आपने अगर आपने एक बार पढ़ी है तो दोबारा पढ़ो, दो बार पढ़ी है तो चार बार पढ़ो। जितनी बार आप गीता पढ़ोगे उतनी बार नया मिलेगा देखना आप। मैं हमें पच्चीस साल हो गए पढ़ते हुए, आज भी पढ़ते हैं, नया नया सुनने को मिलता है और हर बार गीता पढ़ के उत्साह मिलता है। गांधी जी तो पूरे लाइफ पढ़ते रहे, गीता को। बाहर के पाश्चात्य देश के जो जो दार्शनिक है उन्होंने कहा कि हमने पाश्चात्य देश का सिद्धांत पढ़ा, भारत के वेद पढ़े, सब पढ़ा, मगर जब गीता पढ़ी तो ऐसा लगा कि रोज सुबह उठ के गीता के ज्ञान से हम स्नान करें। बाहर के देशों के लोगों ने बोला। शोपेनहावर था एक फिलोसोफर बाहर का देश का, उसने गीता पढ़ी, उसने कहा कि ऐसा ज्ञान तो दुनिया की किसी किताब में है ही नहीं। उसने इस तरह से गीता की चर्चा की। सो गीता इसलिए इसलिए जो गीता है, गीता को हम हम पढ़ते नहीं है सिर्फ, गीता को पढ़ा नहीं जाता, गीता के साथ रहा जाता है जीवन में। गीता को पढ़ना भी क्या, जीना है गीता को। पढ़ते तो मूर्ख लोग हैं, हाँ, जो पढ़ता ही नहीं उसके लिए पढ़ना पहले जरूरी है, मगर हम जीते हैं गीता को, क्योंकि पढ़ के साइड में रख देंगे एक बात है। गीता को हम अपने जीवन में उतार लेते हैं, खुद ही गीता बन जाओ। भगवान ये कह रहे हैं चलती फिरती गीता बन जाओ, वही जीवन का सक्सेस है। भगवान इसी में खुश होंगे। और वो बनने के लिए, जो साक्षात चलते फिरते गीता बनने के लिए, उसके लिए आपको गीता को अपने जीवन में लगाना पड़ेगा। हर श्लोक को, एक एक श्लोक गीता का अपने जीवन में लगाने के लिए आपको कई साल लग जाएंगे, इतना आसान नहीं है। एक श्लोक गीता का, देहे नस्मिन यथा देहे कौमारम यौवनम जरा, भगवान कह रहे हैं तुम शरीर नहीं हो आत्मा हो। इसी को जीवन में लगाने के लिए कितने कितने साल लग जाते हो। भगवान कह रहे हैं तेरहवें अध्याय में krsna कह रहे हैं, क्या कहते हैं, आ, भगवान कह रहे हैं अमानित्वम अदम्भित्वम शांति आर्जवम। भगवान कह रहे हैं ये गुण अपने में लाने की कोशिश करो। आ, कौन से गुण? अमानित्वम, मान की अपेक्षा मत करो। शांतिर, सरलता हो मन में। आर्जवम, आर्जवम मतलब आर्जवम मतलब सिंप्लिसिटी, सरलता। शांति मतलब मन शांत हो। सत्य, दया, ये सब बहुत बड़ी बड़ी चीजें हैं। भगवान ने तो बोल दी बस सात सौ श्लोक में, मगर हमें उसको पढ़ के पालन करने में समय लगेगा। और दूसरी बात यह है कि जब आप खुद पालन करोगे गीता का तो आपका मन भी करेगा दूसरों को बताने का, नेचुरली नहीं। जो हम खुद जो जो चीज़ हम खुद लाइक करते हैं वो दूसरों को हम बताते हैं।
तो जैसे मान लीजिए अगर आपको आ, मतलब मान लीजिए अगर आप कुछ कुछ कपड़े खरीद के लाए और आपको बहुत अच्छे लगे, तो आप दस लोगों से बोलोगे यार ये कपड़े खरीदो कितने अच्छे हैं, हम वहां से खरीद के लाए हैं, वहीं से खरीद के लाना। सो इसलिए अगर हम खुद लाइक करेंगे गीता को तो दूसरों को बताएंगे, प्रचार करेंगे नेचुरली। तो प्रचार करना कोई ऐसा नहीं है जैसे भी हम हम लोग ही प्रचार करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप लाइक करोगे तो आप भी बोलोगे दो लोगों को, और लाइक कब करोगे? जब आप उसको अपने जीवन में उतारो। अदरवाइज लाइक क्यों करेंगे हम? जब जीवन में उतारेंगे आपको अच्छा कैसे लगेगा? भैया भैया आप कोई दवाई खाओगे उससे ठीक होगे तभी तो दूसरों को बताओगे हाँ भाई तुम भी ये दवाई खा लो। आपने दवाई खाई नहीं तो थोड़े ना दूसरों को बोलोगे, पता नहीं सही होंगे नहीं होंगे। मगर मैंने खाई है, मैं खुद सही हूँ, मेरा फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस है, अब आप भी कर लो। खुद गीता को अपने जीवन में उतारने से, उसको अनुभव करने से, गीता को आप स्वयं दूसरों को बताना शुरू कर दो। इसलिए आचार और प्रचार साथ में ही चलते हैं। अब खुद का आचरण होगा तो आप दूसरों को बताओगे। बल्कि अगर आप गीता जियोगे और गीता ही बन जाओगे तो बोलने की जरूरत भी नहीं, आपको देख के ही लोग भगवान की भक्ति में आ जाएंगे, इतनी पावर आ जाएगी। नहीं इस वही भगवान गीता में यही संदेश देने आए। तभी भगवान कह रहे हैं कि लोग मेरी अगरबत्ती से पूजा करते हैं, दिए से करते हैं, आरती करते हैं, हम भी करते हैं, मगर मेरी असली पूजा है गीता को पढ़ना और गीता को जीवन में उतारना। इनफैक्ट वही असली पूजा है, अपने आप को शुद्ध करना, अपने आप को भगवान के योग्य बनाना, वही गीता का असली मतलब है। हम भगवान हमें इनवाइट तो कर रहे हैं, मगर हमें भगवान के पास पहुंचने के लिए अपने आप को योग्य बनाना होगा, है ना। जैसे स्कूल में जाते हैं, कॉलेज में एडमिशन लेते हैं, तो आपको ट्वेल्थ क्लास का सर्टिफिकेट चाहिए, क्वालिफिकेशन चाहिए। उसी प्रकार भगवान के पास जाने के लिए कुछ क्वालिफिकेशन होती है, और वो क्वालिफिकेशन भगवान ने गीता में बताई है। ठीक है, ऐसे ऐसे करो अर्जुन, पहला, दूसरा, तीसरा, अठारह अध्याय, और भगवान समझा रहे हैं। भगवान ने यह भी कहा अर्जुन को, अर्जुन अगर तुम्हें कुछ भी समझ नहीं आ रहा तो एक चीज कर लो, श्रवणम और कीर्तनम। क्योंकि बहुत कुछ चीजें गीता में समझना मुश्किल है, टाइम भी लगता है, पूरी लाइफ लग जाती है समझने में। तो भगवान ने कहा कोई नहीं, एक काम कर लो, श्रवणम और कीर्तनम कर लो, बस काम खत्म हो गया, और क्या करना है। मेरे भक्तों से मेरी गीता को सुनो, खुद पढ़ोगे तो शायद समझ नहीं पाओगे। खुद पढ़ने से तो हम जो अच्छा लेते हैं कर, अच्छा लगता है वो ले लेते हैं, जो बुरा लगता है वो छोड़ देते हैं। खुद तो ऐसे ही है हमारा। मैं एक बार किसी कथा में गया था तो जब पहले था मैं, जब भक्त नहीं था, तो मैं अपने दादी जी और मम्मी के साथ, दादी के साथ गया था एक कथा सुनने। तो पूरी कथा हो गई तो मैंने दादी से पूछा क्या सीखा आपने? तो मुझसे कहते हैं बेटे मैंने सीखा भगवान कह रहे हैं कि हम सबको शादी करनी चाहिए। <laughs> क्योंकि मैं ब्रह्मचारी बनना चाह रहा था, सन्यासी, शादी करके अपना धर्म पालन करो। <laughs> मैंने कहा ये तो एक बार भी नहीं बोला उन्होंने कथा में। तो चक्कर है ना, जो सुनना चाहते हैं वही सुनाई देगा, जो देखना चाहते हैं वही दिखाई देगा। एक साधु कथा कर रहे थे तो आपके जैसे ऐसे लोग बैठे थे सब, तो कथा खत्म हो गई, सब प्रसाद लेने चले गए। एक व्यक्ति बैठा था पीछे, रो रहा था बहुत ज़्यादा। तो साधु जी ने सोचा भाई उसने तो उसको समझ आया होगा, देखो अभी तक बैठा है और रो रहा है भगवान का स्मरण करके। उसने बुलाया साधु ने कि अच्छा है यार, कितना अच्छा है। तो उसने कहा तुझे क्या समझ आया? तो वो सोच रहा था वो कहेगा कि मुझे बहुत कुछ समझ आया, भगवान का स्मरण है। तो उसने कहा कि तो उसने कहा कि देखिए साधु जी मैं इसलिए रो रहा हूँ क्योंकि क्योंकि मेरी बकरी खो गई। तो उन्होंने कहा तो ये है। तो उसने कहा फिर अभी क्यों रो रहा है? तो कह, तो कहता है कि एक्चुअली उस बकरी की शक्ल आपसे मिलती है, तो वो देख के मुझे याद आ गई बकरी। That's the whole point. तो बहुत लोग सुनते हैं मगर क्या सुनते हैं ये पता नहीं, और क्या समझते हैं ये भी नहीं पता, और किस शब्द का क्या मतलब उनके मन में जा रहा है पता नहीं। सो इसलिए बार बार सुनना होता है। तभी कह रहे श्रवणम और कीर्तनम, सुनो, बार बार सुनो और उसको रिपीट करो। कीर्तनम मतलब बोलना, दूसरों को बताओ। दूसरों को बताने से एक बार किसी को बताना और सौ बार सुनना इक्वल है। इसलिए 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 एक्चुअली कहा जाता है, टीचिंग प्रोफेशन में कहा जाता है, जो टीचर होता है वो स्टूडेंट से ज़्यादा सीखता है, क्योंकि वो इतनी बार बार रिपीट करता जा रहा है कि उसको वो कंठस्थ हो जाता है। इनफैक्ट बाहर के जितने भी जो साइंटिस्ट होते हैं, रिसर्चर्स होते हैं, वो यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर भी होते हैं, पढ़ाते भी हैं वो। ये पढ़ाते पढ़ाते उनको सब्जेक्ट फ्रेश रहता है और रिसर्च में मदद मिलती है। सो इसलिए महाप्रभु कीर्तनम मतलब भगवान का यशोगान करना। मैं अभी कीर्तन ही कर रहा हूं। कीर्तन मतलब सिर्फ वो सिर्फ मृदंग और करताल थोड़े ना है। कीर्तनम ये भी है, भगवान का यशोगान करना कीर्तन है। भगवान ने गीता में कहा ठीक है, मैंने बहुत कुछ गीता में बोला है तो मैं नहीं समझ आ रहा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये दो चीजें कर लो, श्रवणम और कीर्तनम। गीता में स्पष्ट है ये, गीता में भगवान ने स्पष्ट बोला है। आप वेद पढ़ोगे, शास्त्र और धर्मशास्त्र पढ़ोगे, उसमें क्लियर नहीं है चीजें, उसमें बहुत सारी चीजें हैं, आपको पता ही नहीं लगेगा क्या करें क्या ना करें।
इतने सारे रीति रिवाज हैं, इतनी सारी पूजाएं हैं, इतने सारे धार्मिक नियम हैं। कलयुग में कलयुग में कहा जाता है कलयुग केवल नाम आधारा, सुमरे सुमरे नर उत्पारा। सुना है ना? सो कलयुग में ये सब पालन करना बहुत मुश्किल है, बहुत सारी चीजें समझना मुश्किल है, इसलिए भगवान ने गीता बोल दी। अब हम गीता भी नहीं पढ़ सकते तो तो फिर क्या करेंगे बताओ? चलो पढ़ना छोड़ो, सुन नहीं सकते तो भी तो, तो फिर तो कुछ हो ही नहीं सकता। एटलीस्ट बैठ के सुन लो साधुओं से, कुछ समझ आ जाएगा। और डिपेंड करता है, अगर साधु अच्छे हो तो आपको समझा देंगे, टीचर अच्छा हो तो स्टूडेंट चाहे कितने ही बेकार हो टीचर समझा देता है ना। सो इसलिए भगवान ने गीता में एक चीज बोली है, मेरी शरण लो। शरण लेने के लिए भगवान ने एक चीज स्पष्ट बोली है, श्रवणम और कीर्तनम करो। सो भगवान ने गीता में बोला है, अगर तुम मेरे बारे में सुनोगे, मेरे साधुओं से सुनोगे मेरी गीता, उसका कीर्तन करोगे, तो मैं खुद तुम्हारे हृदय में बैठ के तुम्हें गीता समझाऊंगा। भगवान ने प्रॉमिस किया, तेषां सततयुक्तानां भजतां प्रीतिपूर्वकं ददामि बुद्धियोगम तम येन मामपयान्ति ते। दसवां अध्याय दसवां श्लोक। भगवान कह रहे हैं मैं तुम्हें खुद हृदय में बैठ के विवेक दूंगा, बुद्धि दूंगा, और जो तुमने सुना है उसको समझाऊंगा, और तुम्हारे हृदय से प्रेरणा दूंगा कि क्या प्रेरणा दूंगा कि मेरी शिक्षाएं पालन करो। भगवान करते हैं काम, बाहर से साधु करेंगे, अंदर से भगवान करेंगे, दोनों मिलके आपको ऊपर उठा देंगे। स्टार्टिंग होगी साधु से, स्टार्टिंग भगवान से नहीं होती, स्टार्टिंग साधु से होती है। ऑफ कोर्स आप कह सकते हो स्टार्टिंग भगवान से भी है, क्योंकि गीता तो भगवान ने ही बोली है। सो ये जो तो दो ये हमें ऊपर उठाने का जो प्रोजेक्ट है वो दोनों मिलके करते हैं, भगवान और उनके भक्त। हमें यह करना है, हमें कुछ नहीं करना, हमें बस उनके चरणों में बैठना है। भगवान इतना ही तो मांग रहे हैं। भगवान ये नहीं कह रहे तुम सुपर इंटेलिजेंट बन जाओ, तपस्वी बन जाओ, योगी बन जाओ, ज्ञानी बन जाओ। भगवान कह रहे हैं मेरे भक्तों के पास जाके बैठ जाओ। तभी तो इतना बड़ा प्रोग्राम है। हमने क्यों करा पंडाल प्रोग्राम, हम क्यों करें भाई? हजार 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 मंदिर है, वहां पे जाके भी कर सकते हैं, मगर हमने प्रोग्राम इसलिए किया कि, कि, कि बहुत लोग आए, बैठे और सुने। सो भक्ति का करने का तरीका यही है, भगवान को प्राप्त करने का तरीका है सुनना।
अब सुनना भी नहीं हो सकता आपसे तो तो फिर कुछ हो ही नहीं सकता। नहीं, इससे आसान कुछ नहीं हो सकता, इससे आसान कुछ भी नहीं है। अगर सुन भी नहीं सकते तो फिर क्या कोई करेगा इंसान। देवर्षि नारद एक बार कृष्ण भगवान के पास गए और देवर्षि नारद ने कहा, देखिए भगवान, कलयुग में इतना सारा अधर्म फैला हुआ है, कलयुग फैला हुआ है, क्या किया जाए? सो भगवान ने कहा देवर्षि नारद से कि कोई प्रॉब्लम नहीं है। भगवान ने देवर्षि नारद को पांच रातों में ज्ञान दिया, उसको बोलते हैं पंचरात्र, कि देखो भाई इस तरह से पूजा करो, इस तरह से मंदिर बनाओ, इस तरह से पद्धति करो, ये नियम है, जाओ। तो देवर्षि नारद ने कहा भगवान ये भी नहीं कोई कर सकता कलयुग में, इतने सारे नियम, पूजा, ये सब कैसे होगी? तो भगवान ने कहा कोई नहीं, भगवान ने कहा इन सारे नियमों से पांच चीज कर लो। पांच चीज क्या है? पांच चीज है, भागवत पढ़ लो रोज, भगवान के धाम में वास करो, शरीर से या मन से जैसे भी, वृंदावन में स्मरण करो, भगवान के मंदिर जाओ और वैष्णवों की सेवा करो और मेरा नाम लो, इतना तो हो जाएगा। देवर्षि नारद ने कहा इतना भी नहीं होगा, मंदिर जाने का टाइम नहीं है, पढ़ने के लिए दिमाग नहीं है, वैष्णव सेवा कर कैसे करेंगे, झुकने का झुकने की आदत ही नहीं है, सो क्या करें? तो भगवान ने कहा चलो ठीक है, एक चीज कर लो, मेरा नाम ले लो बस, तो हो जाएगा, बस मेरा नाम लो। देवर्षि नारद ने कहा बहुत अच्छा है, मगर ये भी नहीं होगा, क्योंकि नाम लेंगे मगर मन नहीं मन नहीं लगेगा, जीभ पे तो नाम आएगा मगर मन में नहीं आएगा। कलयुग के लोग पहले ही इतना उनका दिमाग कचुम्बर है, इतना ज्यादा दिमाग में चीजें फंसी हुई हैं कि ये तो संभव ही नहीं है। तो भगवान ने कहा भाई अब तो एक ही रास्ता है, नाम भी नहीं ले सकते, तो मेरे साधुओं के चरणों में जाके बैठ जाओ बस, और सोना मत, बस ये शर्त है, बैठ जाओ, बाकी काम मेरे साधु कर देंगे बस। जैसे भी वो जैसे बीमार होते हो तो क्या करते हो, डॉक्टर के पास जाके बैठ जाते हो, है नहीं? बाकी काम तो डॉक्टर ही करता है, आप थोड़े ना कुछ करते हो। सो ऐसे ही भगवान ने कहा जाके बैठ जाओ बस साधुओं के पास, इतना तो कर सकते हैं। अगर इतना भी नहीं कर सकते तो जय गोविंदा जय गोपाल, हम खत्म, फिर तो कुछ नहीं हो सकता। फिर तो फिर उनसे बोल देना कि नर्क में मिलेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं, मिलेंगे, नर्क में मिलेंगे। इससे आसान रास्ता कोई हो ही नहीं सकता। गीता का संदेश भगवान खुद कह रहे हैं, सुसुखम कर तुम अव्ययम। भगवान कह रहे हैं मैंने गीता में ऐसा तरीका बताया है जो जिसका अंत भी सुख है, जो करने में भी सुख है पूर्वक है।
सो, भक्ति का तरीका कितना सुंदर है। आप मतलब कीर्तन हो रहा है, ड्रामा हो रहा है, म्यूजिक है, प्रसाद है, और क्या चाहिए किसी को? और क्या चाहिए? कुछ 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 है ही नहीं और कुछ करने। बाकी तरीकों में देखिए, तपस्या करनी है, ज्ञान लेना है, बहुत कुछ करना है। भगवान ने कहा मैंने इतना सिंपल बना दिया, सबके लिए सुलभ है, और फिर भी कोई नहीं करना चाहे फिर तो हम मैं कुछ नहीं कर सकता। सो, गीता, इसलिए गीता में विशेषता यह है, गीता में विशेषता यह है कि भगवान ने साधना और साध्य को बहुत सिंपल बना दिया। टेक्निकल वर्ड्स है। साधना बहुत आसान है, भक्तों के चरणों में बैठो और नाम लो, बाकी काम वो कर देंगे। वैसे आप सुन रहे हो अभी, आप कुछ कर थोड़े ना रहे हो, कर तो मैं ही रहा हूं। दिमाग में लग लग रहा है, एनर्जी मेरी लग रही है, है नहीं? आप क्या कर रहे हो? आप तो बैठ के बस बैठे हो। इतना आसान है, देख लो। अब कथा सुनने की मुझे तो कोई जरूरत नहीं है, जरूरत तो आपको है, मगर it's become so easy. आपका मन लगा हुआ है अभी भगवान में, लगा हुआ है ना, इधर उधर नहीं भाग रहा ना। तो किसने लगाया है? मैं ही तो लगा रहा हूं आपका मन भगवान में, क्योंकि अगर कथा बंद होगी तो आप कुछ और सोचने लगोगे। तो साधु संग भगवान ने गीता में बार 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 यही बताया है। और साध्य क्या है? अगर हम बैठ जाएंगे साधु के चरणों में, नाम लेंगे और गीता सुनेंगे, तो क्या होगा? धीरे धीरे आपको जीवन का लक्ष्य प्राप्त होगा। जीवन का लक्ष्य क्या है? मोक्ष नहीं है, धर्म नहीं है, कुछ नहीं है, prem है। prem हो जाएगा भगवान से, बस prem हो गया तो काम खत्म। अगर हमें भगवान से prem हो गया तो भगवान को हमसे prem हो जाएगा, दोनों तरफ से होता है। अगर हो गया तो आपकी लाइफ परफेक्ट हो गई, कुछ नहीं करना बस। सो इस तरह से गीता का संदेश कोई पल है, इतना सिंपल है कि हमें समझ नहीं आता। कभी कभी सिंपल चीजें समझ नहीं आती है ना। मैं कभी कभी कथा करता हूं तो लोग लोग प्रश्न पूछते हैं, हाँ स्वामी जी कि हमें बताइए निर्वाण क्या है। बहुत बड़ा बड़ा निर्वाण नहीं, हमें बताइए हमें बताइए निर्विकल्प समाधि क्या है, गीता में है। सविकल्प सविकल्प समाधि क्या है, निष्काम कर्मयोग क्या है, ये सब गीता में है। तो लोग पूछते हैं प्रश्न बड़े बड़े, तो मेरा उत्तर ये होता है कि ये सब छोड़ो, ये बाद में आएगा। सबसे पहला पॉइंट है, सबसे पहला पॉइंट है ये समझने की कोशिश करो कि हम आत्मा है, हम शरीर नहीं है, और हमारा काम है भगवान का नाम लेना। फिर बाद में बात करेंगे आप बड़े बड़े टर्म्स। सो बड़े बड़े शब्द हैं मगर शिक्षाएं बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है।
जीवन का लक्ष्य prem है। prem कैसे होगा? भगवान के बारे में सुनने से। आप किसी से भी prem करना चाहते हो उसके बारे में सुनना पड़ेगा ना। आप ऐसे थोड़े ना, मान लीजिए मैं आपसे कहूँ, मान लीजिए आप लोगों से पूछूं कि आपको कि आपको आ, कि आपको क्या पूछूं, क्या आ, चलो ठीक है, कि आपको चूचू से prem है? किसको यहाँ पे चूचू से prem है? हाथ खड़ा करो। कोई है यहाँ पे जिसको चूचू से prem है? है prem है? चूचू से prem नहीं है? क्यों? चूचू से तो पूरी दुनिया prem करती है, आप नहीं करते चूचू से prem? क्यों नहीं है? चूचू कौन है? देखा, <laughs> पहला प्रश्न ही है चूचू कौन है। सो, krsna से prem करना है तो पहला प्रश्न पूछना है krsna कौन है, कौन है वो? अब आप कहोगे हमें तो पता है krsna कौन है, हमने तो बचपन से krsna का मंदिर देखा। भारत में चलो थोड़ा तो पता ही है krsna राधा, मगर फिर भी prem करना है तो पूरी तरह जानना पड़ेगा। prem करने के लिए आधी पौनी इंफॉर्मेशन से नहीं चलता काम, पूरी तरह जानना पड़ेगा krsna कौन है। कौन बताएगा आपको krsna कौन है? अब चूचू कौन है, कौन बताएगा आपको? कौन बताएगा? कौन बताएगा? जो चूचू को जानता है वही बताएगा ना, वही बताएगा। गूगल में देखो चूचू कौन है, नहीं मिलेगा। तो जो जानता है वही बताएगा चूचू कौन है। तो अगर आपको पता लगाना है krsna कौन है तो जो जानते हैं krsna को उनसे पूछ लो, वो बता देंगे krsna कौन है। ऐसे है, ऐसे बोलते हैं, ऐसे चलते हैं, ऐसे सोचते हैं, ऐसे prem करते हैं अपने भक्तों को। और एक बार prem करते हैं तो छोड़ते नहीं उनको, उनको कभी भटकने नहीं देते, उनको नष्ट नहीं होने देते, उनको अपने हाथ में अपनी गोदी में रखते हैं, उनको चलने को बोलते हैं मगर खुद उनको अपने हाथ में उठा के चलाते हैं। भगवान तो ऐसे अनंत कृपा के सागर, सर्व कल्याणमयी का गुणई का सागर, सारे कल्याणमयी गुण है, कोई दोष नहीं है उनमें, परम सुंदर है। उनकी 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 जो मुस्कान है अधरम मधुरम, उनकी मुस्कान देखकर भक्त उनके चरणों में निछावर हो जाते हैं और जो अभक्त है वो भ्रमित हो जाते हैं। ऐसे है भगवान। सो अब वो साधु ही तो बताएंगे कौन है, जो जानते हैं। जब बताएंगे, जब आप सुनोगे तो धीरे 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 भगवान से prem हो जाएगा, और क्या होगा, बस यही है, that's all. अब अब मैं आपको बताऊंगा चूचू बहुत अच्छा है, चूचू चॉकलेट खाता है, चॉकलेट बांटता भी है, तो आप कहोगे हाँ मुझे भी मिलना है चूचू से, ऐसे ही है ना। तो यही है बस, that's all. इसलिए प्रोसेस, भक्ति का प्रोसेस कुछ नहीं है। आपको कोई कोई उपवास नहीं रखना, अब रख सकते हो रख लो, नहीं रखना नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। कोई घर छोड़ के नहीं जाना गुफाओं में, कोई ठंडी में ठिठुरना नहीं है, गर्मी में गर्म आग के बीच में बैठना है जो लोग करते हैं योगी लोग, कुछ नहीं करने की ज़रूरत है। बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो आप। भगवान कह रहे हैं कुछ मत, ये कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, एक चीज़ कर लो बस, मेरे साधुओं के पास बैठ के ये क्वेश्चन सॉल्व कर लो, मैं कौन हूँ। जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं वेत्ति तत्वतः। भगवान ये सिंपल, ये श्लोक यही है, इसका मीनिंग यही है। सो साधुओं के पास बैठते हैं और उनसे क्या पूछते हैं, krsna कौन है, राधा कौन है, उनके भक्त कौन है, उनका धाम कौन है, कैसा है। ये सारे क्वेश्चंस के आंसर जैसे जैसे आपको मिलते रहेंगे मिलते रहेंगे, पता लगता रहेगा, आपको prem होता रहेगा, बढ़ता रहेगा बढ़ता रहेगा बढ़ता रहेगा, आपकी आसक्ति बढ़ती रहेगी, रुचि बढ़ती रहेगी, निष्ठा बढ़ती रहेगी, भाव बढ़ेगा और prem तक पहुंच जाओगे आप। बस कुछ नहीं करना, that's all. अगर चलो हम तीन दिन के लिए कथा कर रहे हैं, ये कथा तो रोज ही होनी चाहिए पूरी साल। हाँ बात वो बात है, पैसे कहाँ से आएंगे, वो पंडाल वंडाल वो बात अलग है, फाइनेंशियल चीज़ें, बट पूरे साल ही होनी चाहिए। एक्चुअली एक्चुअली मंदिर मंदिर तो मंदिर है, मगर जहाँ कथा होती है वही मंदिर होता है। भगवान खुद कह रहे हैं, नाम तिष्ठामि वैकुंठो योगिनाम हृदयेषु वायत कांति मत भक्ता तत्र स्वामी नारद। भगवान खुद कह रहे हैं नारद को, नारद मैं वैकुंठ में नहीं रहता, मैं रहता हूं मगर मेरा मन नहीं है वहां, है और नहीं है। मैं योगियों के हृदय में भी नहीं हूं, हूं मगर मन नहीं है। मैं मंदिर में भी हूं मगर वहां हूं मगर इतना मन नहीं लगता। मेरा मन कहाँ है? मन है जहां मेरे भक्त मेरा गुणगान करते हैं, वहां मेरा मन है। जहां मेरे भक्त मेरी कथा करते हैं, मैं वहां हूं। मन की बात होती है नहीं, बच्चे क्लास में बैठे होते हैं मगर मन कहीं और होता है, बैक बेंचर्स का, तो वो वही है वो। सो भगवान भगवान भी वहां रहते हैं जहां साधु और उनके भक्त बैठ के सुनते हैं कथा। सो इसलिए हम भगवान गीता में इसलिए कह रहे हैं, एक श्लोक आता है, मनमना भव मद भक्तो मध्याजी माम नमस्कुरु। भगवान कह रहे हैं देखो भाई सिंपल सी बात है, मध्याजी माम नमस्कुरु। नमस्कुरु मतलब इसके कई मतलब है। एक मतलब है सबसे अगर साधुओं का संग करना है तो सबसे पहले नमस्कुरु। सबसे पहले नमस्कुरु का मतलब क्या है? नमस्कार। मगर सिर्फ ये मतलब नहीं है, क्योंकि ऐसे तो बहुत लोग करते हैं।
ऐसे तो पॉलिटिशियंस भी करते हैं नमस्कार, ऐसे तो बड़े बड़े जो बड़े बड़े अमीर लोग हैं वो भी करते हैं सब पब्लिक के सामने नमस्कार, नहीं मगर झुकते थोड़े ना है, किसी सामने झुकते थोड़े ना है। तो नमस्कार का मतलब होता है कि अहंकार छोड़ना। न महा नहीं, न मतलब नहीं, मतलब मैं, अपने आइडियाज को छोड़ना। सबसे पहले साधु का संग करना है तो अपने विचार पहले, जब गेट से आओ तो अपने विचारों को वहाँ कूड़ेदान में फेंक के आता हूँ, वरना कुछ भी समझ नहीं आएगा। चक्कर यह है ना, बच्चों को पढ़ाते हैं तो बच्चों को तो कुछ आता ही नहीं तो समझ लेते हैं, बड़ों को पढ़ाने में प्रॉब्लम है, बहुत कुछ आता है पहले से, बहुत कुछ पढ़ा हुआ है, ये है वो है वो है, तो पहले थोड़ा सा ना उसको साइड में रखना पड़ता है, वरना माइंड में खिचड़ी बनती है थोड़े टाइम के लिए। हो सकता है आपने सही पढ़ा हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर जब किसी टीचर के पास सीखने जाते हैं, साधु के पास जाते हैं, तो मन खाली करके जाते हैं। जब साधु के पास जाते हैं तो ये सोच के जाते हैं आमी तो अति मूर्ख, ये इस भाव से जाते हैं कि मैं मूर्ख हूं और मैं सीखने जा रहा हूं। तब ये भगवान कह रहे हैं माम नमस्कुरु। भगवान कह रहे हैं मेरे साधु का संग करना है तो मन मन तो मध्याजी, मध्याजी मतलब पूजा, इज्जे मतलब पूजा, पूजा। तो पहले अहंकार छोड़ो, अहंकार छोड़ के बैठो आराम से, तो चीज़ें घुसेंगी। और पूजा, पूजा मतलब क्या होता है? पूजा मतलब क्या है? पूजा का मतलब क्या है? आरती नहीं, अगरबत्ती नहीं, ये पूजा नहीं होती। पूजा है लोगों के दृष्टि में पूजा है, मगर भगवान कह रहे हैं पूजा मतलब मेरे भक्तों का सत्कार करो। मद्याजी, मद मतलब, मद मतलब एक होता है, मद मतलब होता है, मद मतलब संस्कृत होता है मेरा। तो या तो आप कह सकते हो मेरी पूजा करो, या कह सकते हो मेरे भक्तों की पूजा करो, क्योंकि भगवान खुद कह रहे हैं मेरी पूजा से ऊपर मेरे भक्तों की पूजा है। न मैं भक्त जना पार्था, क्या है वो श्लोक? मैं अपने जो जो मेरा भक्त है मैं उसको अपना भक्त नहीं मानता, जो मेरे भक्तों का भक्त है उसको भक्त मानता हूँ। तो किसी साधु के पास जाओ तो अपने पहले आइडियाज विचार साइड में रखो। दूसरा है मध्याजी। मध्याजी मतलब वैष्णवों का सत, साधु का सत्कार करे। ये श्लोक है अठारहवें अध्याय का। कौन सा श्लोक है? पैंसठ पर क्या है? कौन सा श्लोक है? मनमना भव भक्तो, was that verse? मनमना भव भक्तो सिक्सटी फाइव।
अठारहवें अध्याय का, अठारहवें उसमें भी है, अठारहवें अध्याय का सिक्सटी फाइव I think. सो वैष्णवों का सब साधुओं का सत्कार करें। साधुओं का सत्कार कैसे करेंगे? कैसे करेंगे साधु का सत्कार? उनको माला पहनाकर होता है, मुझे सत्कार तो किया है, होता ही है। बट असली सत्कार कैसे है साधुओं का? साधुओं का असली सत्कार होता है उनसे अच्छे प्रश्न पूछकर। तभी कथा के बाद हम पूछते हैं ना कोई प्रश्न है या नहीं, तो साधुओं से प्रश्न पूछकर उनका असली सत्कार होता है। सो, तो इसलिए भगवान कह रहे हैं ये सीखो। अब अच्छे क्वेश्चन पूछने के लिए आपके पास थोड़ा कुछ आपने पढ़ा होगा तभी तो क्वेश्चन पूछोगे, या अच्छे क्वेश्चन पूछने के लिए भगवान को प्राप्त करने की इच्छा होनी चाहिए, तो क्वेश्चन अच्छे होंगे, है ना। तो अच्छे क्वेश्चंस पूछो उनसे। अच्छा क्वेश्चन क्या है? ये है, भगवान कृष्णा कौन है, हमें बताइए प्लीज, हम भूखे हैं जानने के लिए कृष्णा कौन है। परीक्षित ने यही तो सुखदेव महाराज से पूछा कि कृष्ण कौन है, वासुदेव कौन है, और सुखदेव गोस्वामी ने सात दिन तक बताया। भागवत कथा वही है ना। और उन्होंने खाया पिया कुछ नहीं, उन्होंने कहा बताइए बस। सो मध्याजी, और फिर भगवान कह रहे हैं मत भक्तो, भगवान कह रहे हैं कि मेरे साधुओं का संग करना है तो तीसरी चीज सीखो, मत भक्तो, जो वो बता रहे हैं उनको अपने जीवन में पालन करने की कोशिश करो। हो सकता है हंड्रेड परसेंट नहीं हो, जो भी थोड़ा बहुत पालन करने की कोशिश करो। हंड्रेड परसेंट तो कोई नहीं कर सकता, पॉसिबल नहीं है। थोड़ा बहुत भी जो हम कर सके करें, मत भक्तो। और चौथी चीज भगवान कह रहे हैं मन मना। भगवान कह रहे हैं जो मेरे साधुओं से सुना है, जो अपने जीवन में पालन कर रहे हो, उस सब का लक्ष्य एक ही है, मेरे में मन लगाना। अपना मन मुझ में लगाने की कोशिश करो। क्योंकि कभी कभी क्या होता है, हम जो सुनते हैं वो पालन करते भी हैं, हम नियम भी फॉलो करते हैं, मगर नियमों का पालन करने का लक्ष्य भूल जाते हैं। लक्ष्य है भगवान में मन लगाना। सो अल्टीमेटली साधुओं के पास बैठ के अपना मन लगाने की कोशिश करो, क्योंकि आप सब कुछ कर रहे हो, मन ही भाग रहा है तो सब फेल हो गया, प्रोजेक्ट ही फेलियर है। सो ये भगवान ने बहुत सीक्रेट नॉलेज दे दी bhagavad gita ने। एक्चुअली bhagavad gita का हर श्लोक हर श्लोक हमें सिखा रहा है भक्तों के साथ संग कैसे करें। उस दृष्टिकोण से भी आप गीता पढ़ सकते हो। आप हर श्लोक में भगवान बता रहे हैं साधुओं की क्या महिमा है, साधुओं का संग कैसे करते हैं, साधुओं के पास बैठ के सुनते कैसे हैं। सो अगर इसलिए bhagavad gita की ट्रिक, भक्ति करने की ट्रिक एक ही है, साधु संग लेने की कला सीख लो, बस अपने आप बाकी काम हो जाएगा, अपने आप बाकी काम हो जाएगा। वो कला हमें सीखनी है, साधु संग लेने की कला, अपने आप आप भगवान के पास पहुंच जाओगे। सो ये इसको कहते हैं bhagavad gita. तो आप देख रहे हो bhagavad gita का संदेश कितना क्लियर है और बहुत लॉजिकल है, इलॉजिकल नहीं है। भगवान ने गीता में ही नहीं कहा कि ऐसा कर लो, ऐसा कर लो, ऐसा कर लो और हो जाएगा। भगवान क्यों करना है पूछो मत, बस करना है। ये गीता नहीं है। गीता ज्ञान विज्ञान सहितम, गीता में नॉलेज है और उसका लॉजिक है। कोई ऐसा ग्रंथ नहीं है दुनिया में जिसमें ज्ञान के साथ उसका तर्क दिया हुआ है, लॉजिक दिया हुआ है, कोई ग्रंथ नहीं है। अगर आप उठा के देख लो स्मृति शास्त्र, बत्तीस स्मृति शास्त्र है अभी हमारे पास, बाकी काफी खो गए। आप देखो उसमें सिर्फ नियम दिए हैं, ऐसा सुबह उठना है, फिर ये करना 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 है। लॉजिक क्या है? है ही नहीं। तभी तो आजकल के जो तो आजकल के यंग यंगस्टर्स हैं, नौजवान वाले, वो वो कहते हैं बकवास है, फलाना ढमका है, फालतू ड्रामा है सब, कोई तर्क तो है नहीं इसमें, हम क्यों उठे, हम क्यों करें ऐसा, यार यही हो रहा है ना। और आप आप वेद उठा के देखो, वेदों में नियम दिए, वेदों में प्रिंसिपल्स दिए, मगर उन प्रिंसिपल्स को समझाया नहीं क्या करना है। ऐसे वेदों में दिया है सत्यम वद, सत्य बोलो। अब सत्य क्यों बोलना है वो नहीं बताया, वो नहीं है वेदों में। वेदों में बस सीधा डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन है। वेदों में लिखा है तो आप ऋग्वेद की स्तुति पढ़ो, वेदों में लिखा है कि हाँ कि अपने आप को शुद्ध करो, पुरो पुरोहितम, अपने आप को शुद्ध करो। क्यों करें? नहीं, ये नहीं लिखा। वेदों में लिखा है ओम तद विष्णु परमम पदम यदा पश्यन्ति सूर्या, विष्णु की स्तुति करो। क्यों करें? नहीं लिखा। सो धर्मशास्त्र में नियम लिखे हैं, वेदों में कुछ जीवन के सिद्धांत लिखे हैं, मगर दोनों जगह ये नहीं बताया क्यों।
तो, तो लोग कहते हैं यार ये सब तो बस ब्लाइंड फेथ है, सुपरस्टिशन है। सत्य बोलो, क्यों बोले भाई? जब झूठ बोल के काम चल जाता है क्यों बोले? काम चलाना है ना, हम पागल है क्या? हम सच बोले, सच बोलेंगे तो लोग हमें खा जाएंगे, कुछ काम ही नहीं होगा। सो, आप क्या करोगे? इसीलिए भगवान ने गीता बोली। भगवान को पता है कि कलयुग में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, फिर वेद बोल रहे हैं उसका तर्क नहीं है, धर्मशास्त्र कह रहे हैं ये करो उसका लॉजिक नहीं है। तो भगवान ने गीता में लॉजिक दिया है। गीता की ब्यूटी ये है, गीता में आपको नियम नहीं मिलेंगे, ना ही गीता में आपको कोई जीवन के ऐसे मूलभूत सिद्धांत मिलेंगे। वो भी हैं जीवन के सिद्धांत हैं, नियम भी हैं, बट फोकस उस पर नहीं है। फोकस है उन नियमों के पीछे तो लॉजिक क्या है, उन जीवन के सिद्धांत के पीछे लॉजिक है। गीता बता रही है आपको सत्य क्यों बोलना है, गीता ये बताएगी उससे क्या होगा। गीता बताएगी दया क्यों करनी है, उससे क्या होगा, गीता ये समझा रही है। गीता ये बताएगी कि कि फॉर एग्जाम्पल भगवान का नाम क्यों लेना है। अब सब बोलते हैं नाम लो, क्यों लेना है पता नहीं। इसीलिए bhagavad gita जो पढ़ता है, भगवान कह रहे हैं, भगवान कह रहे हैं bhagavad gita पढ़ना का मतलब है मेरी पूजा बुद्धि से करना। अठारहवें अध्याय में krsna कह रहे हैं मेरी पूजा बुद्धि से करना bhagavad gita है। bhagavad gita जो पढ़ता है वो मेरी पूजा अपनी बुद्धि से करता है। क्यों? क्योंकि मैं उसके विवेक को बहुत स्ट्रांग बना देता हूं, उसको लॉजिक देकर। इसलिए आप गीता पढ़ोगे, आप दुनिया में किसी को भी प्रचार कर सकते हो, आपके पास सारे आंसर होंगे, सारे आंसर होंगे आपके पास। अभी आरती में घंटी क्यों बजानी है? बजानी है। आ, तो आरती करते हो घंटी बजाते हो ना आप लोग, सब घंटी बजाते नहीं बजाते? या कुछ और बजाते हो? मतलब आरती करते हो गिटार तो नहीं बजाते? गिटार बज रहे हैं और आरती चल, ऐसा नहीं है। ये आरती करते आप आप, आप ड्रम बजाते हो, धड़ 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 आरती, घंटी बजाते हैं, क्यों? कहाँ है आंसर? कहीं नहीं है, गीता में है। आप ढूंढोगे है गीता में। भगवान को हम फूल अर्पण करते हैं, क्यों करते हैं? गीता में है। सो, अब एक इंटेलेक्चुअल माइंड हर चीज का आंसर चाहता है। जैसे हम लोग हैं, हम लोग तो डॉक्टर्स थे, हम ऐसे ही थोड़ा ना कहीं आ जाएंगे पागलों वाली जगह पे जब आंसर नहीं होगा। हम नहीं फॉलो कर सकते आंख बंद करके कुछ भी, मतलब एटलीस्ट मेरे बस की तो नहीं है कि आप कहो ये कर लो, कोई कोई उसका लॉजिक ना बताओ, मैं नहीं कर सकता। हाँ भाई आपको झुकना है यहाँ पे भगवान के सामने, क्यों झुकना है ये बता दो, वरना हम नहीं झुक सकते।
नेचुरली नहीं। So that's the whole point there. So Gita को इसलिए निर्णय शास्त्र बोला जाता है। गीता का नाम निर्णय शास्त्र है। गीता हर चीज का निर्णय देती है। निर्णय कैसे दे पाती है? क्योंकि गीता को हर चीज के पीछे उसका लॉजिक और तर्क पता है। तर्क पता है तो इसलिए निर्णय दे सकती है। जिसको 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 सारी चीजें पता है मगर उसके पीछे ये नहीं पता कि उसके पीछे एक तर्क क्या है, वो निर्णय नहीं दे पाएगा, वो तो फॉलो करेगा, है ना। सो गीता का एक नाम है निर्णय शास्त्र। गीता का नाम एक और है भ्रमनाशिनी। भ्रमनाशिनी, शिवजी बता रहे हैं उन्नीस नाम गीता के, और तो ये उन्नीस नाम अग्नि पुराण में भी आ रहे हैं। भ्रमनाशिनी, गीता सारे भ्रम को खत्म कर देती है। क्यों कर देती है भ्रम को खत्म? क्योंकि आपको लॉजिक दे देगी, तर्क दे देगी। आपका कोई भी क्वेश्चन होगा गीता में है, बस आप कोई भी क्वेश्चन पूछोगे आंसर गीता में है। आप पूछोगे कि भी मुझसे पूछा था, मैं एक बार, मैं परसों ही दे रहा था दिल्ली में कथा कर रहा था, तो उन्होंने पूछा कि भगवान ने संसार क्यों बनाया है। अच्छा क्वेश्चन है, गीता में आंसर है। तो उन्होंने पूछा कि भगवान ने तो हमें यहाँ पे भेजा है अपना काम करने के लिए। तो मैंने कहा गलत, भगवान ने नहीं भेजा यहाँ, हम खुद आए। भगवान थोड़े ना भेजते, हम खुद यहाँ पर आए मिस्टेक करके। कोई भी माता पिता अपने बच्चों को जेल नहीं भेजता, भेजता है कोई? इतिहास में कभी हुआ है उसके माता पिता ने उसको जेल में भेज दिया? <laughs> वो क्यों भेजा, वो तो निकालने की बात करेंगे। सो भगवान हमारे परम माता पिता है, वो यहाँ संसार में थोड़े ना भेजेंगे। संसार तो जेल है, ऐसा जेल है जिसमें ताले नहीं है, नहीं होते भी हैं, वो ताले क्या है, वो आ सकती है। ऐसा जेल है जो आपको जेल लगेगा ही नहीं, क्योंकि इस जेल जेल एक्चुअली संसार नहीं है, जेल ये शरीर है जिसमें बंद है, जिसको आप लाइक करते हो। ऐसे कैदी आपको कहीं मिलेंगे नहीं जो जेल को लाइक करते हैं, नहीं, हम ही है वो। हम अपने शरीर को कितना लाइक करते हैं, कितना संभाल के रखते हैं। इसका मतलब नहीं हम शरीर को संभाल के ना रखें, मगर लाइक नहीं करते। लाइक तो भगवान को करते हैं ना। जेल नोबडी लाइक्स, जेल से तो छूटना चाहते हैं। सो ये सारे आंसर गीता में है। तभी तो गीता गीता पढ़ के मैं भक्त बन गया। तो मैं पहले अपने कॉलेज में था, तो वहाँ पे एक कॉलेज साउथ इंडिया में, कर्नाटक में, कर्नाटकल मेडिकल कॉलेज मणिपाल, तो वहाँ पर साइड में मठ था स्वामी जी का, मधवा मठ है, तो वहाँ वेद पढ़ाते हैं। वेद पढ़े मैंने, सब पढ़ा, संस्कृत पढ़ी, थोड़ी बहुत सीखी स्वामी जी से जो भी। तो उसके बाद मुझे संतुष्टि नहीं हुई। जब मैंने गीता पढ़ी तो समझ आ गया, तो मैंने कहा अब ठीक है।
क्योंकि सारे आंसर आंसर मिल गए। सो गीता हमें उत्तर देती है और प्रश्न भी देती है, दोनों देती है। गीता इतनी ब्यूटीफुल बुक है। कुछ कुछ किताबें से केवल प्रश्न देती हैं, कुछ किताबें केवल उत्तर बताएंगे। प्रश्न उत्तर गीता में अर्जुन प्रश्न पूछ रहा है, krsna उत्तर कर रहे हैं, यही चल रहा है ना, आप देखो। तो गीता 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 एक डायलॉग है। गीता हमें ऐसे प्रश्न देगी जो हम सोच भी नहीं पाएंगे, और फिर उसके उत्तर सप्लाई करेगी। फिर प्रश्न उत्तर प्रश्न उत्तर प्रश्न उत्तर, बस काम खत्म हो गया आपका, फिनिश। ये गीता की ब्यूटी है। इसलिए हमारा आग्रह ये है कि आप लोग गीता प्लीज पढ़ लो, एक बार मरने से पहले पढ़ लेना, इतना तो कर सकते हो। वो पूछ तो रहा था कल क्वेश्चन कि मरने के बाद क्यों बता पढ़ी जाती है गीता। <laughs> जब लोग मर जाते हैं तब गीता पढ़ने आते हैं पंडित जी, कि ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि लोग जिंदा होते हुए पढ़ते ही नहीं, तो उसी टाइम बताया जाता है भाई अब क्या करें अब बताओ। सो आप लोग प्लीज़ गीता पढ़ लीजिए। आप गीता नहीं पढ़ोगे बहुत कुछ मिस कर जाओगे लाइफ में, एक बहुत बड़ा पार्ट आपका मिस हो गया। टाइम आपको खुद निकालना पड़ेगा, वो हम नहीं दे सकते आपको। और टाइम वो है कि जहाँ चाह वहाँ रहा है, बस और कुछ नहीं है। टाइम सबके पास होता है। और अगर आपके पास गीता आपने पढ़ ली तो आप दूसरों को बांटोगे भी, हंड्रेड परसेंट बांटोगे, क्वेश्चन ही नहीं आप रुक सकते हो। ये गीता इतनी ब्यूटीफुल बुक है, आप इतना कन्विंस हो जाओगे, इतना लाइक करोगे गीता को कि आपका मन करेगा दस लोगों को और दें हम। तो इसलिए आप अपने पास गीता रख लो, आपके पास है तो और खरीद लो, किसी को बांट दो गीता। कभी कभी क्या होता है कि अगर हमें समझ नहीं आ रही दूसरों को आ सकता है, है नहीं? तो आप ये जो ये बिजनेस होता है एमवे, एमवे का बिजनेस देखा है किसी ने? इसको क्या बोलते हैं? हाँ हाँ हाँ, तो नेटवर्किंग सुना है, नेटवर्किंग होती है, है नहीं? तो वो क्या करते हैं, वो एक बंदा फिर दस वो बना देता है ना, फिर वो दस और दस बनाते हैं, तो सारा प्रॉफिट फिर उसको आता रहता है। फिर उसको प्लेटिनम, गोल्ड, सुना है ना, ये सब मिलता है। तो ऐसे आप भी कर लो, आप गीता पढ़ो, दस को डिवोटी बना दो, गीता दे दो उनको, वो गीता पढ़ेंगे, वो दस को और देंगे, सारा क्रेडिट आपके पास आएगा, उसका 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 बोनस आपके पास आएगा। और जब आएगा तो भगवान की कृपा से आपको और गीता समझ आएगी। सो इसलिए गीता पढ़ो, गीता पढ़ाओ। ये महीना बहुत अच्छा है गीता खरीदने के लिए। इस महीने भगवान ने गीता बोली थी, है ना। सो हम गीता पढ़ेंगे, गीता पढ़ाएंगे और गीता को हम जीवन में जिएंगे, गीता को लाइक करेंगे, गीता को समझेंगे, और दूसरों को समझाएंगे तर्क के साथ, तो हमारा भी कल्याण होगा, दूसरों का भी कल्याण होगा। That's all. बाकी आपका जीवन चलता रहेगा, बाकी खाना पीना सोना ये सब तो चलता ही रहता है। बाकी जो जीवन में करना है वो तो करना ही है, वो आप करते रहे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मगर गीता की नॉलेज होगी तो जो आप कर रहे हो वो भी अच्छी तरह होगा, और वो भी और अच्छी तरह होगा। सो इसलिए मेरा आग्रह यह है कि आप लोग प्लीज़ गीता पढ़ लीजिए। गीता नहीं है तो ख़रीद लीजिए पीछे काउंटर से, है तो और कॉपीज़ ले लीजिए इस महीना, लोगों को गिफ्ट कीजिए, लोगों को बांटिए, क्योंकि किसी भी स्टॉल, किसी भी डाल्टनगंज में, किसी भी दुकान पे गीता नहीं मिलती। मिलती है गीता प्रेस के दुकान पे मिलती होगी गीता, बट किताब ही मिलती है मगर नॉलेज नहीं मिलती। सो, हम ये हम <coughs> ये जो गीता है, गीता यथारूप, इसमें स्पेशलिटी क्या है, और भी पब्लिशर्स हैं गीता के, मगर उनमें एक्सप्लेनेशन नहीं है। अब गीता में भगवान ने सबको समझाया हुआ है, मगर चक्कर यह है ना कि जब तक उसको और सरल नहीं बनाया जाए तो समझ ही नहीं आता, हमारी बुद्धि इतनी कम हो गई है। सो प्रभुपाद जी ने इसमें एक तात्पर्य लिखे हैं और बिल्कुल सरल शब्दों में चीज़ें समझाई हुई है। तो हम एटलीस्ट शुरुआत करें, बार बार पढ़ें चीज़ों को, पढ़ते रहें पढ़ते रहें पढ़ते रहें, तो धीरे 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 चीज़ें क्लियर हो जाएगी। बस और कुछ नहीं करना। हरे कृष्णा। श्रील प्रभुपाद की। कुछ पूछना है, कुछ कहना है, किसी पास कोई क्वेश्चन है? माइक।
स्वामी जी, ये संसारिक prem से से पत्नी से शादी करने के बात बोलते हैं। आप बोल रहे हैं कि ईश्वर से prem करिए, पत्नी से शादी किए तो कैसे संभव? गृहस्थ आश्रम में भी और अध्यात्म में।
क्या कह रहे हैं, समझ नहीं आ रहा है। संसारिक रूप में शादी करते हैं, ईश्वर से शादी कैसे करें?
नहीं, संसारिक में शादी कर तो ईश्वर से शादी कर ली तो संसारिक जीवन कहाँ जाएगा?
दो शादी कर लो, ईश्वर से भी कर लो, यहाँ भी कर लो, <laughs> काम करता हो लोग दो भी तो करते हैं, बस और क्या।
हरे कृष्ण। यदि किसी का कोई प्रश्न है तो वो हाथ उठाएंगे, माइक उनके पास चला जाएगा। हरे कृष्ण।
हरे कृष्ण प्रभु जी को प्रणाम। सनातन धर्म सबसे पुराना है और उसके पीछे जो पंथ बने हैं वे हावी हैं सनातन धर्म पर, और इसलिए कि हम लोग देवी देवता और जाति धर्म के नाम पर बटे हुए हैं। तो कोई ऐसा उपाय है जिससे हम लोग जितने सनातनी हैं सब एकमत हो जाए, यही मैं जानना चाहता हूँ।
क्या कह रहे हैं? माइक क्लियर।
धर्म में धर्म संप्रदाय के आधार पर बटे हुए हैं।
सनातन धर्म के लोग बटे हुए हैं, सब एक साथ आ जाओ, ये कह रहे हैं ना। आ सकते, क्यों नहीं आ सकते? अगर हम गीता का प्रचार करेंगे तो सब एक साथ आ जाएंगे। एक साथ क्यों नहीं है? क्योंकि लोग, मैं वही बताया, एक साथ इसलिए नहीं क्योंकि लोगों को, लोग पालन कर रहे हैं सनातन धर्म, मगर तर्क नहीं पता उसके पीछे क्यों कर रहे हैं, लॉजिक क्लियर नहीं है। वो कह रहा है ऐसे करना है, वो कह रहा है ऐसे करना है, वो कह रहा है ऐसे क्यों करना है, शास्त्रों में दिया है, वो कह रहा है ऐसे क्यों करना है, ये शास्त्रों में दिया है, तीसरी पार्टी कह रही है ऐसा क्यों करना है, शास्त्रों में दिया है। सब शास्त्रों से ही बोल रहे हैं, मगर तर्क नहीं पता पीछे। सो अगर गीता पढ़ेंगे तो हमें सारे चीजों के पीछे तर्क समझ आ जाएगा, तो सब साथ में आ जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। भी कोई कह रहा है मैं तो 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 कोई कह रहा है मेरी गाड़ी अच्छी है मारुति, कोई कह रहा है मेरी गाड़ी अच्छी है एम्बेसडर, कोई कह रहा है मेरी गाड़ी अच्छी है फोर्ड। गाड़ी अलग अलग है। जो गाड़ी बनाने वाला आ रहा है वो कहेगा भैया सब गाड़ी एक ही है, सब में फोर स्ट्रोक इंजन ही है, इंजन सेम लगाया हमने, बाहर से बॉडी अलग है और कुछ नहीं है। तो सब साथ में आ जाएंगे, सब कहेंगे चलो ठीक है। इसलिए गीता किताब है जो सबको साथ में ला सकती है, इसलिए हम गीता का प्रचार कर रहे हैं और समझाने की कोशिश कर रहे हैं गीता में क्या है। बस।
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम। प्रभु जी, गीता महाभारत का हिस्सा माना जाता है, और अगर महाभारत का हिस्सा माना जाता है तो ये स्मृति शास्त्र का हिस्सा हुआ, स्मृति शास्त्र।
क्या कह रहे हैं? क्लैरिटी नहीं है माइक की ना।
प्रभु जी, भगवत गीता जो है वो महाभारत का हिस्सा माना जाता है क्या? और अगर महाभारत का हिस्सा माना जाता है तो ये स्मृति स्मृति शास्त्र का हिस्सा हुआ, स्मृति शास्त्र।
स्मृति शास्त्र धर्मशास्त्र होते हैं, महाभारत नहीं है। महाभारत पूरा महाभारत इतिहास है, कह देते हैं स्मृति शास्त्र। स्मृति शास्त्र मतलब होता है धर्मशास्त्र, महाभारत इतिहास है, उसका पार्ट है। क्वेश्चन।
हरे कृष्ण। एक माता जी का प्रश्न है यहाँ पे प्रभु जी, यहाँ माता जी के पीछे आगे।
अच्छा ये है
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा। चूचू कौन है पूछ रही हो?
नहीं नहीं, कलयुग का जन्म कैसे हुआ था?
किसका जन्म?
कलयुग का।
कलयुग का जन्म
हाँ प्रभु जी।
पांच हजार साल पहले हुआ था।
कैसे हुआ था?
ऊपर से टपक गया था बस, आसमान से नीचे आ गया।
नहीं मतलब अ, कुछ लॉजिक तो होगा ना उसके पीछे।
हाँ लॉजिक है, लॉजिक है कि कलयुग पहले नीचे के लोकों में था, पताल में, भगवान ने बंद करके रखा हुआ था उसको।
अच्छा।
और फिर जब भगवान जब जाने वाले थे यहाँ से, तो कलयुग ने भगवान से प्रार्थना की कि भगवान अब आप जा रहे तो मुझे थोड़ी जगह दे दीजिए पृथ्वी पे। अब भगवान भी किसी को मना तो करते नहीं, तो भगवान ने कहा ठीक है तुम्हें मैं जगह देता हूँ पृथ्वी पे।
हाँ।
तो उन्हें कहाँ दे रहे हो आप? तो कल भगवान ने कहा जहाँ भी सोना होगा वहाँ पे तुम रह सकते हो। सोना मतलब समझते हो ना, गोल्ड, गोल्ड
हाँ। ओ। अच्छा।
वो वाला नहीं,
हाँ। अच्छा।
जहाँ पे गोल्ड होगा वहाँ पे रह लो, जहाँ पे जुआ खेलेंगे वहाँ पे रह सकते हो, जहाँ पे शराब पिएंगे वहाँ पे रह लो, जहाँ पे नॉन वेज खाएंगे, मीट खाएंगे वहाँ पे रह लो, जहाँ पे लोग गंदी बातें करेंगे वहाँ पे रहो।
हम्म। ओ। हम्म।
तो भगवान ने कहा इन इन जगहों पे तुम रह सकते हो पृथ्वी पे।
हम्म।
तो अब कलयुग, फिर कलयुग ने कहा ठीक है। भगवान ने कहा मगर जब मैं जाऊंगा तब आना, उससे पहले नहीं आ सकते। तो भगवान जैसे ही गए पाँच हज़ार साल पहले, तो वो आ गए यहाँ। फिर उसने यहाँ पे देखा कि कोई मीट ही नहीं खा रहा, कोई शराब नहीं, भगवान की भगवान थे ना तो इसलिए सब अच्छा था ना, कोई मीट नहीं खा रहा, कोई शराब नहीं पी रहा, कोई गंदी बातें नहीं करना। तो उसने कहा ये तो अजीब सा मुझे वरदान मिल गया, मैं रहूँ कहाँ, जब कोई कुछ कर ही नहीं रहा कहाँ रहूँगा मैं। तो फिर उसने दिमाग लगाया, उसने सोचा कि अब मैं दुनिया में ये शराब, मीट और गंदी बातों को फैला दूंगा
हाँ।
सबके बीच में, और ऐसा कर दूंगा कि लोगों को शराब पीना अच्छा लगेगा, गंदा नहीं लगेगा, मीट खाना अच्छा लगेगा कि हमारा हमारी स्टेमिना बढ़ेगा, पाप पुण्य का कॉन्सेप्ट खत्म कर दूंगा मैं साइंस लाकर। साइंस समझते हो? साइंस, हाँ साइंस पढ़ते हो?
हाँ साइंस। हाँ पढ़ते हैं।
हाँ, तो मीट खाना चाहिए है ना, प्रोटीन्स आते हैं ना, हाँ देख लो एनर्जी आती है।
हाँ एनर्जी आता है उससे।
मैं ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट ले आऊँगा तो लोग खाएंगे, और फिर लोग, और फिर उसके बाद मैं खराब बातें भी लोगों के बीच में डाल दूंगा, लोगों को बड़ा मज़ा आएगा खराब बातें सुनने में, बोलने में। और फिर जब पूरी दुनिया में फैल जाएगा तो मेरे पास पूरी दुनिया मेरे चंगुल में, मैं पूरी दुनिया में रहूँगा। और अब आज यही हो रहा है, अब हर जगह कलयुग आ गया।
ठीक है, हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा। <laughs> क्वेश्चन तो अच्छा था, not a bad question.
Hare Krishna Prabhu ji. Prabhu ji, बहुत सारे लोग पूछते हैं ऐसा कि मतलब बोलते हैं कि इस्कॉन जो है विदेशी संस्था है, तो इसके बारे में क्या आंसर देंगे हम उनको?
विदेशी संस्था है, कौन कहता है?
हाँ, काफ़ी सारे लोग हैं, मेरी बहुत फ्रेंड भी है, वो लोग बोलती है।
तो अभी ड्रामा हुआ था, आप थे इसमें, तो फिर
हाँ, नहीं, वो संस्था का बात कर रहे हैं ना।
विदेशी हो या देसी हो उससे क्या फर्क पड़ता है? नाम से क्या फर्क पड़ता है, काम से फर्क पड़ता है ना। बाहर के इतने सारे प्रोडक्ट्स आते हैं, खरीदते हैं हम, है नहीं खरीदते नहीं है, अच्छे भी होते हैं, बाहर के अच्छे भी तो होते हैं, है ना। तो हम उनसे बोलो कि आप ये मत सोचो बाहर का, यहाँ का, वहाँ का, वहाँ का, आप ये देखो क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है। अगर मान लीजिए कोई बीमार हो जाए और उसको मेडिसिन चाहिए और मेडिसिन अमेरिका से मिलती है, तो खरीदेगा नहीं खरीदेगा या मर जाएगा?
खरीदेगा ना? नहीं खरीदेगा वो।
मैं भारत की खरीदूंगा, भारत में है ही नहीं, मैं मर रहा हूँ। <laughs> मंगवाएगा भाई, वहां से लाओ भैया, जहां से भी लाओ, चाइना से लाओ, अमेरिका से लाओ, लाओ भैया मुझे ठीक करो, यही है ना। सो, ये तो मूर्ख लोग सोचते हैं, विदेशी, देसी, वहां की, यहाँ की, ये ये सारा शारीरिक स्तर पे है, शरीर के लेवल पे है। ये ये देसी, ये देश, ये मेरा देश, ये उसका देश, ये मेरा भेष, ये उसका भेष, बुद्धिमान नहीं सोचते। चाणक्य पंडित कह रहे हैं अगर हीरा कूड़े कूड़ेदान में पड़ा हो तो उठाओगे? हीरा पता है क्या होता है?
डायमंड।
नहीं पता ना, चलो छोड़ो। एज क्या है आपकी?
फोर्टीन।
फोर्टीन, ठीक है। अगर मान लीजिए पिज्जा पड़ा हो कूड़ेदान में, उठाओगे?
नहीं।
दुनिया का बेस्ट पिज्जा,
नहीं,
सबसे बेस्ट, उसको खाते ही आप पागल हो जाओगे। <laughs>
पागल हो जाएंगे तब क्यों उठाएंगे?
पागल मतलब अगर कूड़ेदान में स्मार्ट आईफोन पड़ा उठाओगे?
क्यों नहीं?
हाँ देख लो, आ गया, वो हाँ उठा ले, देख लो। तो फिर बस, तो आप थोड़ा ना सोचोगे कूड़ेदान में पड़ा है ना, आईफोन पड़ा है यार, काम खत्म हो गया, उठाओ निकलो यहाँ से। उस टाइम तो कोई नहीं सोचता। तो तो ये इसमें इस, अभी क्यों सोच रहे हैं? इसलिए चाणक्य पंडित कह रहे हैं अगर हीरा कूड़ेदान में पड़ा उठा लो। अगर लड़की बहुत सुंदर है, विद्वान है, सुशील है, किसी भी परिवार में आ रही है, शादी कर लो। ये फिर परिवार मत देखो उसका कि हमारा कुल, उसका कुल, उसकी जाति, बेवकूफ़ी होगी। अगर स्त्री लड़की बहुत सुशील है, है ना, तो गुणों से उसको ले लो।
तो ऐसे ही जहाँ अच्छी चीज़ मिल रही है वहाँ की ले लो। देशी विदेशी वो क्या होता है, कुछ होता ही नहीं। हम तो इस तो मूर्ख लोग बात करते हैं, समझ गई ना, समझ गई। तो उनसे बोलो गीता पढ़ के देखो और फॉलो करो, बस, तुम्हें क्या लेना देना इससे, ठीक है। हरे कृष्ण।
प्रभु जी प्रणाम। हम ये जानना चाह रहे हैं प्रभु जी कि एकादशी को चावल क्यों नहीं खाना चाहिए, और एकादशी जो है कौन जिनका व्रत रखा जाता है?
है एकादशी ये क्यों पूछ रहे हो?
नहीं, हम जानना चाह रहे हैं कि एकादशी को चावल कोई नहीं खाता है, ठीक है, इसका भी कोई रीजन होगा। और दूसरी, जो हम एकादशी का व्रत करते हैं तो एकादशी जी हैं कौन?
एकादशी की कथा है एक, और कथा चलो जो भी है, भगवान ने एकादशी एकादशी देवी है एक, उन देवी को भगवान ने आशीर्वाद दिया था कि जो तुम्हारे दिन व्रत रखेगा उसके सारे पाप नष्ट हो जाएंगे। यह आशीर्वाद है।
एकादशी देवी का जो है, एकादशी देवी जो है, इनका भी कुछ कहानी है, कैसे उत्पन्न हुई, कैसे आई?
है? हाँ हाँ, बहुत बड़ी कहानी है, अब वो आपको अलग से बताऊंगा।
अच्छा, ये तो बता सकते हैं प्रभु जी कि एकादशी को चावल क्यों नहीं खाना चाहिए, इसका रीजन क्या है?
इसका रीज़न है चावल रो, रोटी भी नहीं खाते एकादशी के दिन, फल खाते हैं, समझे? कूटू का आटा और ऐसे व्रत का नहीं होता, चावल आटा नहीं खाते हम। क्यों नहीं खाते? खाओगे सोते रहोगे, भजन क्या करोगे? ये है बस मेन कारण ये है। खाना खाएंगे पेट भर जाएगा, सोते रहेंगे, भजन होगा नहीं। इसलिए एकादशी के दिन फलाहार या निराहार बोला गया। पेट खाली होगा, नींद नहीं आएगी तो हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा हरे हरे, अपने आप चिल्लाएंगे हम, हे कृष्णा भूख लग रही है <laughs> आप कहाँ हैं? तो एक भूख के बहाने कृष्ण का तो ध्यान आएगा। एक कारण ये। दूसरा कारण ये, एकादशी के दिन अन्न में पाप चले जाते हैं। भगवान ने बोला था कि इस दिन सारे पाप अन्न में चले जाएंगे। तो जो इस दिन अन्न खाएगा, चावल या रोटी जो भी है, अनाज, वो खाना नहीं खा रहा, वो पाप ही खा रहा है। इसलिए हम भक्त लोग उस दिन अन्न छोड़ देते हैं। ये कारण है
प्रभु जी, जगन्नाथपुरी में जो है चावल खाया जा सकता है और जगह नहीं, इसका भी तो कुछ होगा।
इसका। है थोड़ा ऊटपटांग आंसर है इसका। जगन्नाथपुरी के नियम अलग है बिल्कुल। वो क्यों है वो मैं बताऊंगा, उसकी कहानी है, उसकी भी बहुत बड़ी कहानी है, उसके नियम अलग क्यों है। वो वो शबर कास्ट थी, वो हुआ नील माधव थे, पूरी स्टोरी है, मुझसे पूछना बाद में, अच्छी स्टोरी है।
ठीक है।